आज जो हम आपको एक कलयुगी पिता की कहानी बताएंगे ना, शायद आपको सुन के पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं कि जो कहानी आप सुनेंगे, जानेंगे, तो कहीं ना कहीं आपको भी दुख होगा कि एक पिता भी अपनी बे, अपने बेटे के साथ ऐसा कर सकता है क्या। इस वक्त हम मौजूद हैं supaul जिला के जदिया थाना अंतर्गत कोरियापट्टी वार्ड नंबर बारह में, और मेरे साथ में जो ये महिला है, साथ में एक बेटा है, बच्चा देख रहे हैं, ये सब कहीं ना कहीं उसी परिवार के अंग हैं। और इस परिवार के एक, एक बेटा जो जवान बेटा था, इस दुनिया में अब नहीं रहे। सारी सच्चाई बताएंगे और सारी कहानी बताएंगे। वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि एक कलयुगी पिता का कहानी सब लोगों तक पहुंच सके। एक पिता का ऐसा करतूत भी हो सकता है क्या, जो पिता कहीं ना कहीं माता पिता को भगवान का दर्जा दिया जाता है, लोग भगवान मानते हैं, लेकिन एक भगवान इस तरह का हैवान निकल जाए ये कोई उम्मीद नहीं कर सकता है। हम बात करने का प्रयास करेंगे। क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम गजेंद्र यादव।
गजेंद्र यादव जी, क्या कैसे घटना हुआ, आ, यहाँ सारी सारा सच्चाई आप बताइए।
जी। घटना ऐसे हुआ 20 दिसंबर 2023 को मेरे दामाद नीतीश कुमार का अपहरण छातापुर से हुआ।
हम्म।
उनकी मां छातापुर किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट थी।
हम्म।
इसी क्रम में वो डेली खाना लेके अपनी मां का शाम को आठ बजे जाता था।
हम्म।
20 दिसंबर को जैसे ही खाना लेके गया, उस दिन से ये लापता हो गया।
लेके चल जाओ। हाँ चलो।
उनके पिताजी स्थानीय थाना में 21 दिसंबर को अज्ञात एफआईआर कराते हैं।
हम्म।
अज्ञात एफआईआर के आलोक में पुलिस के अनुसंधान के मुताबिक उनके ही पिताजी, पुलिस सीडीआर के मुताबिक उनके ही पिताजी ने घटना का अंजाम दिया अपने कुछ सहयोगियों के साथ।
अच्छा, ऐसा ये घटना को अंजाम क्यों दिए इनके पिताजी जो है?
उनको ये था कि पैसा का लालच था। वो लड़का अपने मन से शादी किया था।
हम्म। हम्म।
उनको ये होता कि हम दूसरे जगह शादी करते, हमको पाँच सात लाख रुपया मिलता।
हम्म।
पैसा का लालची बहुत था। पैसे के लालच के आवेश में आके आल अपने जमीन भी बेच के नौ लाख का घटना को अंजाम दिया।
बताइए, एक बेटा जो है उनका लव मैरिज करते हैं और लव मैरिज करने के बाद उनको लगता है कि मेरा बेटा लव मैरिज किया, अगर हम अपने तरीके से शादी करते, हम अपने मर्जी से शादी करते तो दो चार दस लाख रुपया भी मिलता दहेज के रूप में, लेकिन वो उनको दुख हुआ, तकलीफ हुआ इस बात के लिए। बताइए, एक पिता ऐसा अपना बेटे के साथ कर सकता है क्या? लव मैरिज हो गया तो हो गया, एक बच्चा भी पैदा हुआ, छह माह का सात माह का बच्चा भी था जिसमें इस घटना को अंजाम दिया गया था। और उस लड़के की माँ है ये, और यही माँ उस रात हॉस्पिटल में एडमिट थी, और इस माँ को वो अपना खाना देने के लिए इस घर से खाना लेके जाते हैं कि माँ जब हॉस्पिटलाइज थी तो खाना ये वही लड़का लेके जाते हैं। और खाना लेके जाने के बाद फिर वहां से वो जो गायब होते हैं ना, आज तक उनका पता नहीं चला था।
दो चार दिन पहले पुलिस प्रशासन के सहयोग से कहीं ना कहीं हम डीएसपी साहब त्रिवेणीगंज को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे कि आप अपने स्तर से इतनी अच्छी तरीके से आपने जांच पड़ताल किया, या छह माह बाद अपराधी का पता चल पाया और जो मुख्य अपराधी था, जो सुपारी किलर इन्होंने घटना को अंजाम दिया था, वो आज सलाखों के अंदर है, लेकिन उस लड़के के पिता अब भी पुलिस के गिरफ्त से बाहर है। ये माता जी को जो है खाना देने के लिए वो लड़का गया हुआ था और वहीं से उसका अपहरण कर लिया जाता है और अपहरण करने के बाद अपराधी ने ऐसा कबूल किया है, उसी रात में हमने उसका काम तमाम कर दिया। और जहां पे घटना को अंजाम दिया गया था, वो अपराधी के द्वारा उस घटना उस घटना स्थल पे पुलिस को ले जाया जाता है और वहां पे आठ घंटा तक जेसीबी से लगातार खुदाई किया जाता है, लेकिन बॉडी का पता नहीं चल पाता है। जब डीएसपी साहब को इस बात की जानकारी हुई तो डीएसपी साहब खुद वहां जाके मोर्चा संभाले और उस सुपारी किलर को अपने स्तर से जब पूछताछ किए कड़ी तरीके से, तब वो बताते हैं कि हम कहाँ पे उस बॉडी को दफनाए थे। और जब उस जगह पे खुदाई की जाती है तो वहां पे उसका नरकंकाल मिलता है। बताइए, छह माह अगर किसी बॉडी को जमीन के अंदर गला दिया जाए तो उसका क्या मिल पाएगा। लेकिन वहां पे जाने के बाद जब खुदाई पूर्ण हुआ तो वहां पे एक कंकाल मिला, उनका जींस और जूता वहां पे पर बरामद किया गया और उससे ये पता चल पाया कि कहीं ना कहीं उसी लड़के का ये बॉडी है। और उस बॉडी को यहाँ से supaul पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया, लेकिन supaul में पोस्टमार्टम वहाँ पे हो नहीं पाया, वहाँ से भागलपुर, और भागलपुर में भी उसका पोस्टमार्टम नहीं हो पाया। और पोस्टमार्टम करने वाले व्यक्ति ऐसा बता रहे थे कि आज तक हमने ऐसे बॉडी का पोस्टमार्टम नहीं किया है। फिर वहां से जाके सीजीएम साहब से यहाँ जाके आदेश लिया जाता है और उनका डीएनए टेस्ट के लिए पटना भेजा गया है। बाकी यही माता जी, हम उनसे बात करेंगे। आप कहाँ थे उस दिन जब आपके बेटे का अपहरण हो गया था, कहाँ थे आप?
हॉस्पिटलेमे रहियै।
आप ही एडमिट थे?
हँ।
खाना आप ही के लिए ले गया था?
हँ।
क्या गो लड़का आपको?
दुइ गो।
अच्छा, कैसे आपका पति अपने ही जन्मे बेटा को इस तरह का खौफनाक कदम उठा लिया, उसको खत्म कर दिया?
ओ वएह दहेजके खातिर।
दहेज के खातिर?
हँ, दहेजे खातिर।
आप कभी अपने पति को समझाए बुझाए नहीं, अब जब बेटा शादी कर ही लिया?
नहि कहियो नहि बदान दै छै।
कभी नहीं?
कभी नहि बदान दै छै।
हाँ।
कभी नहि बदान दै छै।
हाँ।
तो भाई।
अच्छा, जिस दिन घटना हुआ था, क्या लगा था आपको कि आपकी आप ही का पति जो है आपके बेटे को खत्म कर दिया है?
ओ पता कर पता की लागतै हमरा सुतल रहियै तऽ ओ पता हमरा की लगतियै।
हम्म।
बिहान भए कऽ गाड़ी पकड़लकै तऽ कहलकै दोसरके नाम आ दोसरसँ ओ अपने फँसि गेलै।
हम्म।
तऽ ओ अपने कबूल करऽ लागलै से हम अपने केलियै यऽ।
हम्म।
अपने कए कऽ ओ भागल छै।
अभी तक भागले छै?
अभी तक भागले छै।
अच्छा, की चाहै छी अहाँके जे छै अहाँके पति के की सजा होना चाहिए? सजा होना चाही कि नहीं होना चाहिए?
जिन्दगीके सजाय।
जीवन भर के?
हँ, जीवन भरके सजाय।
कहीं ना कहीं ओकरे वजह से अपन बेटा के अहाँ गमा देलियै।
हँ।
ई अहाँके पुतहु छी?
हँ, ई पुतोहु छियै।
पुतोहुके मानै छियै ने?
तऽ मानबै ने तऽ।
हूँ।
आ पुतोहु रहलै तऽ पुतोहुके नहि मानबै?
इएह ने अहाँके बेटा भी छी?
हँ, इएह छियै अखनी हमर बेटा। बेटाके खेलकै तऽ बेटाके बदलामे बेटा छियै।
हूँ।
ओकरा जिन्दगीके सजाय मिलना चाही।
मिलना चाही।
हम जिन्दगीके सजाय मिलना चाही।
बताइए, एक पत्नी जो है, एक पत्नी मांग कर रही है सजा का। आप समझ सकते हैं कि पत्नी कितना दुख में है। यही वो लड़की है जिस लड़की से इनका लड़का लव मैरिज किया था। लव मैरिज को बाद में अरेंज मैरिज में जो है बदल दिया गया था। कहीं ना कहीं सिर्फ एक पिता ही सहमत नहीं थे, बाकी परिवार के सारे लोग इस शादी से सहमत थे। क्या नाम है आपका?
चंचल कुमारी।
चंचल कुमारी आप ही हैं?
हाँ।
अच्छा, जिस दिन घटना हुआ था आप कहाँ थे उस दिन?
उसी हॉस्पिटल में।
उसी हॉस्पिटल में आप भी थे?
हाँ।
हाँ ई हमरे लग।
और आप ही के पास ये भी थी?
हाँ।
अच्छा अच्छा, खाना आप ही का पति कहाँ से लेके गया था?
यहीं से घर से।
घर से लेके गया था।
हाँ।
जब आपके पास वहाँ हॉस्पिटल में गया था तो उसके बाद क्या, कैसे वो आपको कैसे पता चला मेरा पति नहीं है, कहाँ चले गया, कुछ पता चला था क्या?
नहीं फ़ोन लगाए तो मोबाइल बंद बताया तो वो बोला मैं उसको बोला न तो बोला हम ठीक है पता करते हैं।
हम्म। किसको बोले आप ये बात?
अपने ससुर को।
ससुर जी को बोले तो बोले पता करते हैं।
हाँ बोला पता करते हैं हम।
हाँ। कैसा स्वभाव विचार का था लड़का आपका पति जो है, कैसा था?
पूरा सीधा सरपटा ठंडा दिमाग का।
हम्म।
लुच फुच नहीं था।
तो फिर का उनके साथ इस तरह का काम किया?
दहेज के कारण पैसा मांग रहा था पाँच लाख रुपया।
हम्म।
लाइए।
हम्म। देखिए, क्या बात करें हम इनसे, क्या पूछें, दिल पे इतना होगा इस वक्त महसूस कर सकते हैं इनका क्या उम्र हुआ है, लेकिन इस छोटी सी उम्र में ये लड़की विधवा हो गई है और कहीं ना कहीं इसको विधवा करने का पूरा इसका जो है ससुर वही इनको विधवा की है और अपने परिवार को तहस नहस करके रख दिए हैं। एक छोटा सा लोभ के चलते कि अपने बेटे का हम कहीं दूसरे जगह शादी करते तो हमको दहेज मिलता, लेकिन उस दहेज से कितना गुना ज़्यादा आपने बर्बाद कर दिया इस परिवार को। और खुद पत्नी मांग कर रही है कि उस हैवान को जिंदगी भर का सजा मिलना चाहिए ताकि इस इससे लोगों को सीख मिले। इस तरह के घटना करने से पहले एक सौ नहीं एक हजार बार लोगों को सोचना पड़े कि अपने ही जन्मे बेटे के साथ कैसे हम गलत कार्य करें। कुछ ग्रामीण हैं, यही घर अच्छे बाबा अहाँ के?
जी भाई छोटा मेरा।
भाई है।
वो आपका खास भाई था वो? आप छोटा है कि बड़ा है?
जी हम बड़ा उससे।
बड़ा भाई है।
वो हमसे थोड़ा करगर था ताकत में लाठी में दारू तारू शराब पीता था।
हाँ।
उससे मेरा कभी कुछ बोलता था तो हमको भी लाठी देने लगता था तो हम डर से अपना घर में रहता वो मेरा दरवाज़ा उस साइड में है।
हम्म।
तो अपना भाई बेटा को मारता था परिवार भी मारता था एक रोज इसको ठोंट रस्सी लगा कर घर में टांग दिया हम आया बचाने के लिए हमको भी दो लाठी खींच दिया शर्ट भी फाड़ दिया।
हम्म।
हम उसको कान पर हाथ लिया अपना घर में अपना मरो जियो हमको कोई मतलब ही नहीं है जाओ।
हम्म।
हम उसके पास उसके पत्नी सब एक ही रहेगा हम सोचा सब एक ही रहेगा हमारा हाथ टांग और तो हमको कौन कमा खिलाएगा अपना जो मर्ज़ी करो। काम नहीं आता है जाता द्वार पर इधर दरवाज़ा पर।
हम्म।
दिन रात भाई बेटा को मारता था। नहीं देखने में पड़ा था दूसरा आदमी पड़ोसी उसी के बुला के ले आता था थोड़ा बचा दो थोड़ा बचा दो।
हम्म।
तो दूसरा आदमी तीसरा आदमी आता तो बचा जाता था मेरी कहानी से बात नहीं मानता था।
अच्छा क्या लगता था जब इस तरह की घटना यहाँ पे हुई थी तो आप लोगों को शक था कि यही इस तरह घटना किया?
नहीं शौक तो सर उस टाइम नहीं था।
नहीं था उस समय में।
नहीं उस टाइम शौक नहीं यह मतलब बोलता है गार्जियन मतलब जो नहीं कमा देता बाल बच्चा तो मन रंज होता है तब दो लाठी चार लाठी मारता है साला कमाता नहीं है साला उड़ाता है फिर आता तो इसी का गार्जियन के मतलब क्रोध हो जाता तो बोलता है लड़का बच्चा को।
हम्म। हम्म।
ये नहीं दिल में सोचा जो इससे बात बोलेगा तो मारिए देगा कि चाँप चढ़ा देगा ये बात नहीं जानकारी था सर।
कभी ऐसा सुने थे कि अपना ही पिता अपना जन्मा बेटा को इस तरह का मौत दे?
कभी ऐसा ये कभी सुनबे नहीं किया सर कैसे शक करेंगे?
हम्म।
इधर शक होने के बाद जो खाना पसंद हुआ था इसको मतलब खाना पीना लेके जाता था लड़का के लिए।
हम्म।
बस ये इसको चाँप चढ़ाने का हम तो बता बती हमको भी जानकारी नहीं था जो मतलब पसंद करने के लिए लोग किया है।
हम्म।
आज छः सात रोज के पता बाद में हमको पता लगा।
इस वक्त जो है बॉडी कहाँ है? जो संपूर्ण रूप से जो भी बॉडी का अंग मिला है वो कहाँ पे है?
वो मतलब जो उसमें अंग जो हम लोग को क्रियाक्रम के लिए मिला, उसको हिंदू रीति रिवाज के अनुसार दाह संस्कार हम लोग कर दिए।
हम्म।
शेष जो कंकाल उसका मेन बॉडी है उसको भागलपुर भेजा गया।
हम्म। हम्म।
भागलपुर से उसको पटना डीएनए के लिए भेजा जाएगा।
अच्छा जब घटना हुआ घटना के कितने दिनों के बाद उनका जो है बॉडी बरामद हुआ कंकाल बरामद हुआ?
घटना के पाँच महीने के बाद ही उनका बॉडी बरामद हुआ। अपराधी गिरफ्त में नहीं आता था। अभी भी उनके सारे पाँच छः साथी फरार चल रहे हैं।
हम्म।
मेन जो सुपारी किलर था यही रमेश फौजी था।
हम्म।
यही अपने साथियों के साथ मिल के घटना को अंजाम दिया।
हम्म। यानी कि जब घटना हुआ तो उसके छह माह बाद अपने जो है आप दामाद का क्रियाक्रम आज शुरू किए हैं।
आज शुरू किए हैं छः माह के बाद, वो भी डीएसपी के बदौलत।
छह माह बाद डीएसपी साहब के बदौलत।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे सर आपको भी हम कि आपने इस तरह का लड़ाई लड़ा।
हाँ। जी।
बहुत लोग बीच रास्ते में लड़ाई को छोड़ देते कि मेरा दामाद तो चले गया, अब उसके पीछे हम कितना संघर्ष करें। लेकिन ये ससुर जी हैं जो अपने बेटी के इंसाफ के लिए लगातार लड़ाई लड़ते रहे और कहीं ना कहीं त्रिवेणीगंज के डीएसपी साहब इनका पूरा कॉपरेट किए, मदद किए। आज उसके वजह से कहते हैं ना कि कानून का हाथ बहुत लंबा होता है और ये सही साबित हुआ, एकदम सही सिद्ध हुआ कि सच में कानून का हाथ बहुत लंबा होता है। अगर सही तरीके से पुलिस प्रशासन कार्य करना शुरू कर देना तो एक भी अपराधी खुलेआम घूम नहीं सकेंगे और एक भी अपराधी अपराध को अंजाम नहीं दे पाएंगे। जिस तरीके से त्रिवेणीगंज डीएसपी साहब ने कार्य किया है, इसी तरीके से हर एक पुलिस प्रशासन को कार्य करना चाहिए ताकि अपराधी जो है पुलिस प्रशासन के नाम से खौफ खाए। बाकी आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि ऐसे ऐसे अपराधी को अपराध करने से पहले एक सौ नहीं एक हजार बार सोचना पड़े कि कैसे हम इस तरह की घटना को अंजाम देंगे। बाकी यही वो बच्चा है, आप देख सकते हैं, यही अपने पिता को मुखाग्नि दिए हैं। इनको कुछ भी पता नहीं है कि मेरे पिता इस दुनिया में नहीं है।
और जब ये बच्चा बड़ा होगा तब इसको पता चलेगा कि मेरे दादा ही मेरे पिता का हत्यारा था। तो बताइए इसको कैसा महसूस होगा। लेकिन इसको आज कुछ भी पता नहीं है। ये मुखाग्नि अपने पिता को दिए हैं और छह माह बाद, यानी डेथ कब छह माह पहले हुआ और आज इनका दाह संस्कार हिंदू रीति रिवाज के अनुसार शुरू किया गया। सारा क्रियाक्रम आज शुरू हुआ है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं इस घटना के विषय में, जो एक पिता अपने बेटे के साथ ऐसा कर भी सकता है क्या? कमेंट करके जरूर बताइएगा। TV TIMES देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।